हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ut junkie पे। यहाँ पे मैं लेके आया हूँ technology से रिलेटेड कुछ नई खबरें, latest खबरें। इन खबरों में हम सबसे पहले देखेंगे कि कैसे इंटीग्रेशन हुआ है आधार और स्काइप का। जी हाँ, आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं आधार को वेरीफाई करने के लिए कि आप किस से व्यक्ति से बात कर रहे हैं, क्या उसका आधार सही है या आप उस सही व्यक्ति से बात कर रहे हैं जिससे आप बात करना चाह रहे हैं। सेकंड खबर हम लेके आ रहे हैं आप लोगों के लिए कि मोटोरोला एक नया फ़ोन लॉन्च करने जा रहा है। वो फ़ोन क्या होगा, उसके स्पेसिफिकेशन क्या होंगे, उसकी क्या लीक्स आई हैं, किस तरह की खबरें आई हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तीसरी ख-, बड़ी खबर यह आ रही है कि LG 11 जुलाई 2017 को एक नया फ़ोन लॉन्च करने जा रहा है। उसके बारे में क्या लीक्स आई हैं, उसके इन्विटेशन से हम लोगों को क्या आइडिया मिलता है, उसके बारे में मैं बताऊंगा। और चौथी बड़ी खबर जो कि है व्हाट्सएप से रिलेटेड, व्हाट्सएप ने अपना एक नया प्रीव्यू बिल्ड जारी कर दिया है। उस प्रीव्यू बिल्ड में व्हाट्सएप ने कुछ नए फीचर दिए हैं। वो फीचर अभी एग्जिस्टिंग फीचर्स को किस तरह से रिप्लेस करेंगे उसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए आगे देखते हैं कि क्या है खबरें और डिटेल से उनके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, खबर की शुरुआत करते हैं कि यहाँ पर स्काइप और आधार का इंटीग्रेशन हो गया है। मतलब कि आप यदि किसी को कॉल करते हैं तो आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं कि ये बंदा या जिससे आप बात कर रहे हैं ये व्यक्ति वही है या नहीं है। तो इसके लिए आधार और स्काइप का इंटीग्रेशन हो गया है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसमें किस तरह से आप इसको चेक कर सकते हैं। तो आपको पता होगा कि स्काइप ने एक स्काइप लाइट वर्जन लॉन्च किया था स्काइप का, जो कि बेसिकली एंड्रॉयड यूज़र्स के लिए था। तो अब इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे वेरीफाई कर सकते हैं किसी व्यक्ति को। तो जैसे आप स्काइप की एप्लीकेशन खोलेंगे और जब आप भी आप किसी को वीडियो कॉल करेंगे तो जैसे इस पहली इमेज में दिख रहा है कि आपके राइट हैंड टॉप पर लिखा हुआ आएगा वेरीफाई आधार आइडेंटिटी। आप स्क्रीन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक अगला मेन्यू खुल जाएगा, एक अगला स्क्रीन पॉपअप होगा जिसमें लिखा रहेगा कि आप अपना 12 डिजिट का, 12 अंकों का आधार कार्ड एंटर करें। जैसे ही आप अपने 12 अंकों का आधार कार्ड अपडेट करेंगे तो एक 6 डिजिट का ओटीपी आ जाएगा आपके पास। ये 6 डिजिट का ओटीपी आप जैसे इसमें एंटर करेंगे तो अगली स्क्रीन आपको मिलेगी कि आपका आधार वेरीफाई हो गया है और अगर आप अपनी डिटेल शेयर करना चाहते हैं तो आप सामने वाले व्यक्ति के साथ डिटेल शेयर कर सकते हैं। ये डिटेल सामने वाले व्यक्ति को अगले 10 मिनट तक के लिए अवेलेबल ही रहेगी। वो 10 मिनट में आपकी सारी डिटेल्स देख सकता है और ये ऑप्शन कॉल करने वाले और कॉल रिसीव करने वाले दोनों के लिए होगा। वो चाहें तो म्यूचुअली एक दूसरे की आधार आइडेंटिटी चेक कर सकते हैं और अगर उन लोगों को लगता है कि हाँ ये ठीक है, मैं इनसे बात करना चाहता हूं, तो आगे बात कंटिन्यू कर सकते हैं। बेसिकली ये जॉब इंटरव्यू और उस तरह के समय में ये आधार आइडेंटिटी बड़ी महत्वपूर्ण रहेंगे कि आप किसी कैंडिडेट का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं और आप उसमें उसका AADHAR number मांगते हैं और उसका AADHAR number एक बार वेरीफाई हो जाता है तो आप श्योर हो जाते हैं कि जिससे आप इंटरव्यू ले रहे हैं, जिसका आप इंटरव्यू ले रहे हैं, ये वही व्यक्ति है जिसके, जिसको आप चाहते हैं। और इसमें स्काइप ने बिल्कुल क्लियर किया है कि इसमें जो भी आपका आधार का जो डेटा होगा वो कहीं पे भी स्टोर नहीं किया जाएगा, वो पूरी तरह से एनक्रिप्टेड रहेगा, जैसे कि पहले स्काइप पे रहा करता था। आपकी बात, आपका वीडियो कंप्लीटली एनक्रिप्टेड रहेगा। तो सिक्योरिटी के लिए पूरा एश्योरेंस दिया है स्काइप ने कि आपका डेटा कहीं पे भी स्टोर नहीं होगा और आपका आधार कार्ड सेफ रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर लेके आ रहा है मोटोरोला। मोटोरोला का कहना है कि उन्होंने एक नया फ़ोन लॉन्च कर रहे हैं, लॉन्च करने वाले हैं। उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में हम लोग जानेंगे, वो दिखने में कैसा है। तो सबसे पहले उस फ़ोन का नाम है मोटो X4। कुछ समय पर पहले तक ऐसा लग रहा था, काफ़ी समय से X4 सीरीज़ का या एक्स सीरीज़ का कोई फ़ोन नहीं आ रहा था, तो हम सबको लग रहा था कि मोटोरोला ने अपनी एक्स सीरीज़ बंद कर दी है। पर एक ये बड़ी खबर आई है कि मोटोरोला अपना एक्स सीरीज़ जारी रख रहा है और अगला फ़ोन लेके आ रहा है, उसका नाम है मोटो X4। चलिए देखते हैं वो दिखता कैसा है। इस फोटो को देख के आपको क्लियरली समझ में आता है कि अगर हम आगे की बात करें तो सामने कैमरा है, ठीक है, टच फिंगरप्रिंट स्क्रीन जो है आपकी वो भी सामने है, बेसिकली सेंसर सामने है। और इसकी स्क्रीन को अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इसका ग्लास थोड़ा कर्व्ड है, एज से कर्व्ड है। अगर हम इसकी बैक की बात करें तो टिपिकल वही मोटोरोला का लोगो, और उसके ऊपर अगर आप देखें तो मोटोरोला ने पहली बार इंट्रोड्यूस किया है दो कैमरा एक साथ और नीचे फ्लैश। मोटोरोला का एक पहला ऐसा फ़ोन होगा जिसमें दो फ्लैश, दो कैमरा एक साथ होंगे और एक फ्लैश होगा। और अगर बाकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें कर्व डिस्प्ले, जिससे मैं बता चुका हूँ, ड्यूल कैमरा पीछे है, 5.2 इंच का इसका डिस्प्ले होने की उम्मीद है एंड ये 7.2 एंड्रॉयड नॉगेट पे रन करेगा। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर आ रही है LG की तरफ से कि LG जो है LG G6 mini launch करेगा या नॉर्मल LG G6 launch करेगा। तो इसके लिए एक ये इनविटेशन उन्होंने जारी किया है 11 अप्रैल 2017 को शाम को 6 बजे। बेसिकली किसी और लैंग्वेज में ये इनविटेशन है। तो उसमें ये कहा है कि शाम को 6 बजे वो अपना नया फ़ोन लॉन्च करने वाला है। तो इस फ़ोन के बारे में हम बात करते हैं, जो स्पेसिफिकेशन अगर हम लोगों को जो लीक हुए हैं उसमें ये कहा गया कि फुल एल्यूमिनियम बॉडी से बना हुआ होगा, इसमें जो कैमरा होगा वो तेरह मेगापिक्सल शूटर होगा और LG ने इसका नाम दिया है Q6। ये इस बात से रिफ्लेक्ट हो रहा है, इस बात से हमें पता चला अगर आप इसमें इनविटेशन में देखें तो बारबेक्यू का क्यू है वो बड़ा है। तो लोगों का ऐसा कहना है, लोगों का ऐसा अजम्पशन है कि जो अगला फ़ोन होगा वो LG Q6 के नाम से होगा और स्पेसिफिकेशन आने वाले समय में और ज़्यादा से ज़्यादा पता चलेंगे, तो मैं इसके बारे में आपको अपडेट करता रहूँगा। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। ये खबर आ रही है व्हाट्सएप की ओर से। व्हाट्सएप ने अपने एंड्रॉयड का बेस्ड व्हाट्सएप का एक नया बिल्ड लॉन्च किया है। वो बिल्ड है व्हाट्सएप two point seventeen point one four eight. इस बिल्ड में उन्होंने कुछ नए फीचर्स ऐड करें। ये प्रीव्यू बिल्ड है, अभी फाइनल बिल्ड में ये नहीं आया है, तो अगर आप चाहते हैं तो उसकी वेबसाइट से जाके आप उसका प्रीव्यू बिल्ड डाउनलोड करके आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं।
इसमें आ, मैं बात करूं कि क्या फीचर दिया है उन्होंने, तो अगर आपको पता हो कि अगर आप किसी वर्ड को या किसी शब्द को व्हाट्सएप में बड़ा करना चाहते हैं या बोल्ड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पहले उसके आगे स्टार्टिंग में आर और अंत में स्टार लगाना पड़ता था। ये एक बड़ा ही टिपिकल प्रोसेस हुआ करता था। इस समस्या को देखते हुए व्हाट्सएप ने इस समस्या का समाधान दिया है कि आप जिस भी वर्ड को बड़ा करना चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए और जैसे आप सेलेक्ट करेंगे वर्ड को तो वो आपको ऑप्शन दे देगा। जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बोल्ड का भी ऑप्शन दे रहा है, इटैलिक का भी ऑप्शन दे रहा है एंड स्ट्राइक थ्रू का भी ऑप्शन दे रहा है, मोनोस्पेस का भी ऑप्शन दे रहा है। इसके पहले ये ऑप्शन आपको अगर टाइप करने होते थे तो इसके लिए आपको अलग-अलग तरह के जैसे स्टार या स्पेशल कैरेक्टर टाइप करना पड़ता था। तो उन सब समस्याओं से बचाते हुए व्हाट्सएप ने एक ये नया फीचर रोल आउट कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि थोड़े समय में iOS में भी अवेलेबल होगा, एंड्रॉयड में भी अवेलेबल होगा। चलिए, ये थी अब तक की आपकी technology की दुनिया से जुड़ी latest खबरें। बने रहिए मेरे साथ। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आपको पसंद आ रहा है तो please subscribe and like and share करें और प्लीज़ मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि मैं इस वीडियो को कैसे और अच्छा कर सकता हूँ, इसमें क्या इंप्रूवमेंट की जगह है और मुझे और इसको कैसे बेहतर बना सकता हूँ, यार आप क्या देखना चाहते हैं, प्लीज़ मुझे इसके बारे में बताइए। चलिए, इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हुए जय हिंद, जय भारत।